अब हम Transport Management System में देखेंगे Generate Bill यानि Bill बनाना Generate Bill के लिए हम Booking में जाएगे Booking में हमारे पास Option होगा Generate Bill Generate Bill पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर Date डालेगे क्यों सी डेट से क्यों सी डेट तक का हमें चाहिए यहाँ पर Consigner का नाम Add Party पर क्लिक करेंगे और Consigner का नाम सेलेक्ट करेंगे और हम यहाँ पर Show All GR पर Right क्लिक करेंगे और हमारे List of GR Numbers यहाँ पर आ जाएंगे यहाँ पर हम Door Delivery Amount डाल देंगे I'll Charge This Service Tax और हमारा Net Total यहाँ पर आ जाएंगा और यहाँ Generate पर क्लिक कर देंगे और अगर हमें प्रिंट चाहिए तो प्रिंट पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर हमें इसे Generate करते हैं हमारा Bill Generate हो गया है और हमारा यह Bill नंबर है अगर हमें अपना पुराना Bill देखना है तो यहाँ पर Bill नंबर डालेंगे और Enter कर देंगे और हमारा Bill यहाँ पर आ जाएंगा इसमें हम कुछ मोडिफाइब भी कर सकते हैं मोडिफाइब करने लिए सबसे पहले यहाँ पर चेंज कीजिए कुछ भी और मोडिफाइब पर क्लिक कर देंगे हमारा Bill अपडेट हो जाएगा